नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pramila boutique पर। आज हम करेंगे सलवार की कटिंग। ये है हमारा सलवार के लिए कपड़ा। कोई भी सलवार हम जब काटते हैं तो सबसे पहले हमें कपड़ा देखना होता है, सलवार का कितना है, उसी हिसाब से हम सलवार का कपड़ा देख के ही हम सलवार की कटिंग करते हैं, मतलब हमारी कितनी Heavy Salwar बन जाएगी। ये हमारा कपड़ा है, इसे मैंने डबल फोल्ड किया हुआ है। तो मैं सबसे पहले इसको नाप के देखती हूँ कितना हमारा कपड़ा है। ढाई मीटर हमारा ये कपड़ा है। ढाई मीटर कपड़े में हमें Heavy Salwar बनानी है। पूरा खोल के कपड़े को हम इस तरह से कानी के साथ कानी मिलाते हुए पहले इसकी कान देखते हैं। कपड़े में अगर कहीं भी बीच में झोल आएगी तो हमारी कपड़े में कान है। सलवार का कपड़ा हम इस तरह ही से ही देखते हैं, पूरा कपड़ा बराबर है या नहीं है। इस तरह से हम नापेंगे कानी से कानी को मिला के। अगर इसमें थोड़ी बहुत भी कान है तो पहले हम कान को निकाल लेते हैं। अब हमें सबसे पहले देखनी है कि हमारी सलवार की लेंथ कितनी है। लेंथ सलवार की हमें तैयार रखनी है चालीस इंच। कपड़ा है हमारा ढाई मीटर। पहले हम कपड़े को इसी तरह से नाप के देखते हैं कि हमारी सलवार की लंबाई तैयार होगी या ना होगी, कितनी हैवी हमारी सलवार तैयार होगी, उस हिसाब से हम सलवार की कटिंग करेंगे। सबसे पहले हमें बेल्ट जितनी तैयार रखनी है उस हिसाब से हम ऊपर कपड़े को माइनस करके, मतलब जितनी हमें बेल्ट तैयार रखनी है इंची टेप को हम ऊपर उतना रख लेते हैं। जैसे मैंने साढ़े चार इंच की बेल्ट तैयार रखनी है, साढ़े चार इंच कपड़ा हमने इंची टेप हमने छोड़ दिया है। यहाँ साढ़े चार से हम इसकी लेंथ नापेंगे। यहाँ चालीस इंच पर हम निशान लगा लेंगे। बाकी का जो हमारा कपड़ा है इसे हम फोल्ड करेंगे।
और को इसको हम इस तरह से नापेंगे, ये इतनी हमारी कपड़े में मतलब कमी रहेगी। इसको चाहे तो हम पहले कलियों को पूरा नाप के इतनी हमारी गोडे में रहेगी उस पे हम जोड़ लगा लेंगे, बाकी जोड़ जाड़ का हमें कोई सिस्टम नहीं करना है। तो हम पहले कपड़े को इस तरह से फ्री कर लेते हैं और अब पहले हम इसमें से बेल्ट निकाल लेते हैं सात इंच की, क्योंकि साढ़े चार इंच की हमें बेल्ट तैयार रखनी है। हाफ इंच हम सिलाई का छोड़ देंगे और दो इंच हमारा नेफा हम फोल्ड करेंगे। तो इस तरह से सात इंच कपड़ा हम अलग निकाल लेते हैं। पहले बेल्ट हमने निकाल ली है। अब इस कपड़े के अंदर हमारी बेल्ट नहीं है। बेल्ट निकाल के कपड़े को हम डबल फोल्ड कर लेंगे। डबल फोल्ड करके हम खुला कपड़े को रख लेंगे इस तरह से। अब जितने हमें गोडे निकालने हैं पहले हम इस कपड़े में से फोल्ड करके गोडे निकाल लेते हैं। गोडे हमें कितने रखने हैं, गोडे रखेंगे हम साढ़े छः इंच के तैयार। इस तरह से गोडे को छः इंच फोल्ड करेंगे। साढ़े छः इंच गोडा हम कपड़ा हमने फोल्ड कर लिया है और इस कपड़े को हम अलग निकाल लेंगे गोडे के लिए।
फोल्ड करके गोडे का हमने निकाल लिया है। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले जितनी हमें गोडे की तैयार लेंथ रखनी है, साढ़े चार इंच कपड़ा इस तरह से हम इंची टेप को साढ़े चार इंच छोड़ के ऊपर और यहाँ नापेंगे हमें कितनी सलवार की लेंथ तैयार रखनी है, चालीस इंच, हाफ इंच हमें एक्स्ट्रा लेंगे सिलाई के लिए। इस तरह से, इस तरीके से हम सलवार नापते हैं। इसमें माइनस माइनस करने का कोई चक्कर नहीं है। अगर आपको ये झंझट नहीं रखना, इस तरह से नहीं रखना, साढ़े चार इंच की हमारी बेल्ट तैयार है, हाफ इंच इसमें हम फोल्ड करने का तो मतलब ये पाँच इंच है। पाँच इंच हमने जितनी सलवार की मतलब तैयार लेंथ है उसमें से पाँच इंच हम माइनस कर देंगे और इस तरह से नाप लेंगे। छत्तीस इंच हमारा गोडा है, हाफ इंच हमारा नीचे सिलाई का जाएगा, हाफ इंच हमारा ऊपर सिलाई का जाएगा। तो इस तरह से हम जितनी हमारी सलवार की तैयार लेंथ है, जैसे हमारी तैयार लेंथ है छत्तीस इंच, ऊपर बेल्ट रखनी है हमें पाँच इंच की, तो बच जाएगा हमारा क्या इकतीस इंच। तो हम चाहे इस तरह से इकतीस इंच के गोडे ले सकते हैं, ठीक है। चाहे हम अगर हमें छत्तीस इंच सलवार तैयार रखनी है तो ऊपर साढ़े चार इंच हम पहले से ही माइनस करके कपड़े को काट सकते हैं। इस तरह से ये हमने गोडे निकाल लिए, गोडे हमने निकाल लिए हैं। और जो हमने बेल्ट के लिए कपड़ा निकाला था ये हमारा बेल्ट का कपड़ा है। अब हमें इसकी तैयार कितनी लेंथ, लंबाई कितनी तैयार, तैयार रखनी है, पच्चीस इंच हमें बेल्ट की लंबाई तैयार करनी है। ये हमारी कितनी है, ये है हमारी साढ़े बीस इंच। इस तरह से जितना हमारा कपड़ा सिलाई में जाएगा उतना हम इसको एक दूसरे के ऊपर रख लेंगे, हाफ इंच, पौना इंच, जितना भी हमें सिलाई में कपड़ा लेना है। और इस तरह से हम इसको कट कर लेंगे। ये हमारी छब्बीस इंच तैयार हो रही है। एक इंच कपड़ा हम इसमें से निकाल देते हैं। तो हमारे गोडे और बेल्ट इसमें से निकल गए हैं। ये जो हमारा कपड़ा है इसे हम पोचे की पट्टी में यूज करेंगे इस तरीके से। इसके तीन हिस्से करके पट्टी निकाल लेंगे। अब ये है हमारे पास कलियों के लिए कपड़ा। इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे।
इसमें हमारी गोडे की लंबाई कितनी हमें निकालनी, निकाली है, गोडे की लंबाई रखनी है, निकाली है हमने छत्तीस इंच। इस तरह से हम छत्तीस इंच का निशान लगा लेंगे। छत्तीस इंच पर हमने निशान लगाया है। ऊपर हमें आसन कितना रखना है, आसन हमें तैयार रखना है दस इंच। ये हमारा साढ़े दस है, हम पूरा ही आसन में इसको ले लेते हैं। साढ़े छः इंच हमारी कलियों गोडे की चौड़ाई है, तो हमें कलियों की चौड़ाई लेनी है ढाई इंच। साढ़े छः इंच हमारी गोडे की चौड़ाई है, हाफ इंच हमारा सिलाई में जाएगा। साढ़े सात इंच के हमें पोंचे तैयार रखने हैं, तो एक इंच कपड़ा हम एक्स्ट्रा लेंगे। इसी तरह से साढ़े दस इंच कपड़ा हमने ऊपर छोड़ दिया है। साढ़े दस इंच हम इसके अपोजिट साइड यहाँ छोड़ देंगे। इस तरह से साढ़े दस इंच पर हम निशान लगाएंगे। कली की हमारी कितनी चौड़ाई है, ढाई इंच। ये जो हमारी चौड़ाई है कलियों की, यहाँ इसको सिरे से दोनों सिरों पे इंची टेप हम रखेंगे इस तरीके से, और इनको आपस में रेब में मिलाएंगे। इस तरह से हम निशान लगाएंगे और ये जो बिल हमने निशान लगाया है बिल्कुल इन निशान से ही हम इसको कट करेंगे। इस तरह से हमने ये कलियां निकाल ली है। दो कली हमारी ये है और दो ये है। इसमें हमारी कलियों की चौड़ाई है छब्बीस सत्ताईस इंच के आसपास हमारी कलियों की चौड़ाई है। ये हम नाप के देख लेते हैं। ये देखिए अट्ठाईस इंच हमारी कलियों की चौड़ाई है। तो ये ढाई मीटर फुल लेंथ के साथ हमारी फुल Heavy Salwar बनी है। इस तरह से ये है हमारी कलियां, ये है हमारा गोड्डा।
और ये है हमारी बेल्ट, ये हमारी पोचे के लिए पट्टी। तो ये थी हमारी ढाई मीटर में Heavy Salwar. आपको कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।